दोस्तों नमस्कार, स्वागत करता हूं दोस्तों आपका आपके अपने ही परिवार परीक्षा adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे acid base and salt. तो ये आपका न्यू चैप्टर बन रहा है और आज हम बात करेंगे इन्हीं के बारे में कुछ महत्वपूर्ण mcq जो आपके पेपरों में बार-बार पूछे गए हैं। चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का हमारा पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इनमें से किसमें विद्युत का संचालन नहीं होगा? तो आपका आंसर होगा यहाँ पे डिस्टिल्ड वाटर। क्या होगा दोस्तों आपका आंसर यहाँ पे? डिस्टिल्ड वाटर, ठीक है ना। अगर हम डिस्टिल्ड वाटर यानी कि आसुत जल की बात करें तो इसमें विद्युत का संचालन नहीं होगा, क्योंकि जो आसुत जल का पीएच होता है वो होता है आपका सात। कितना होता है दोस्तों? सात। और कभी भी अगर किसी भी विलयन में विद्युत का संचालन करना हो तो उसका आयनिक होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, उसका आयनिक होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और अगर पीएच सात है तो कहीं ना कहीं ये आयनिक ना होकर बल्कि न्यूट्रल हो जाएगा, और न्यूट्रल के केस में इसमें विद्युत का संचालन नहीं होगा, मतलब कि यहाँ पर आपका आंसर आसुत जल हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्ल जिसका प्रयोग लेड बैटरी के निर्माण में करते हैं। दोस्तों देखिए एच टू एस ओ फोर आपका यहाँ पर आंसर सही होगा। अम्ल जिसका प्रयोग लेड बैटरी या फिर आपसे पूछ सकता है इन्वर्टर की बैटरी में, इन्वर्टर की बैटरी में, ठीक। तो आप हमेशा याद रखेंगे एच टू एस ओ फोर यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। एच टू एस ओ फोर को दोस्तों अम्ल राज भी कहा जाता है, एच टू एस ओ फोर को अम्ल राज भी कहा जाता है, ये भी बात आप याद रखेंगे। और क्या कहा जाता है इसे? और इसे ऑयल ऑफ विट्रॉयल भी कहा जाता है, ऑयल ऑफ विट्रॉयल भी कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। आपके सामने है अगला क्वेश्चन, इनमें से किसमें सड़े अंडे के समान गंध आएगी? तो आपका आंसर होगा H two S, H two S, H two S को आप कह सकते हैं हाइड्रोजन, हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक। इसमें सड़े अंडे की भांति गंध आएगी, या यूँ कहें अगर सल्फर आपका कहीं भी उपस्थित होगा तो उसमें सड़े अंडे के समान गंध आएगी, क्योंकि सल्फर आपका एक ऐसा है जिसमें परमानेंट सड़े अंडे के समान गंध बनी रहती है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस गैस की उपस्थिति में पीतल का रंग फीका हो जाएगा? इनमें से किस गैस की उपस्थिति में पीतल का रंग फीका हो जाएगा? तो आपका आंसर होगा यहाँ पे हाइड्रोजन सल्फाइड, हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है ना। अगर बात की जाए, अगर बात की जाए कि एच टू एस यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति में चांदी का रंग कैसा हो जाएगा, तो आप याद रखेंगे हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति में चांदी का रंग काला हो जाता है, ठीक है, काला हो जाता है। और चांदी से क्रिया करने के बाद ये बनाता है A G two S, silver sulphide. Okay, next question देखिए, सोडा वाटर उदाहरण है। दोस्तों याद रखिए, जितने भी खाने वाले अम्ल होते हैं, जो खाने से संबंधित, पीने से संबंधित जो भी अम्ल होते हैं वो सभी दुर्बल होते हैं, ठीक है, वीक एसिड होते हैं, क्योंकि कोई भी स्ट्रॉन्ग एसिड हम खा नहीं सकते हैं, पेट वेट काट देगा, ठीक है ना। तो वीक एसिड को हम सेवन करते हैं, मतलब जो आप कह सकते हैं कि जो एसिड प्रकृति बनाती है, नेचुरल एसिड, ठीक। वीक एसिड एक तरह से नेचुरल एसिड भी होते हैं। टमाटर में ऑक्जेलिक एसिड पाया जाता है आपका, ठीक है। चींटी के डंक में फॉर्मिक एसिड होता है, तो देखिए चींटी जब काटती है तो उतना जलन नहीं करता है, ठीक है ना। लेकिन वहीं गलती से गलती से H two S O four या फिर एच सी एल उंगली पे गिर जाए तो देखिए कितना मज़ा ही आ जाएगा। तो ये बात आप जान रखेंगे, ध्यान रखेंगे कि वीक एसिड जो होते हैं वो नेचुरल एसिड होते हैं और आपके खाने में प्रयोग किए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अम्ल जो कि भोजन के पाचन में सहायक है, तो ये तो आप जानते हैं दोस्तों एच सी एल होता है point zero five percent, point zero five percent पाया जाता है पित्तरस में, यानी कि बाइल जूस में, ठीक है। अगर हम बाइल जूस की बात करते हैं तो बाइल जूस यानी कि पित्तरस आपका कहाँ से निकलता है, तो आपका आंसर होगा यकृत से स्रावित होता है। कहाँ पर एकत्रित होता है, तो आप कहेंगे गाल ब्लेडर में, यानी कि पित्ताशय में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। म्यूरेटिक अम्ल किसका दूसरा नाम है? आपका आंसर होगा एच सी एल। इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सीधे सीधे आपको केवल इतना याद रखना है कि म्यूरेटिक एसिड का दूसरा नाम क्या है, तो आप कहेंगे हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर H C L. Okay, next question देखिए, अम्लनाशक संबंधित है। अम्लनाशक संबंधित है, तो अम्लनाशक बेस से संबंधित है, क्षार, ठीक है। कभी भी अगर पेट में अम्लीयता की गड़बड़ी हो जाए तो आप N A H C O three या फिर एम जी ओ एच का ट्वाइस का प्रयोग कर सकते हैं। एम जी ओ एच का ट्वाइस क्या हुआ आपका, तो ये आपका हो गया मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है ना। ये एक क्षार है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, एम जी ओ एच का ट्वाइस, ठीक। क्यों प्रयोग करते हैं इसका, तो पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए। इसका एक अन्य नाम भी है, इसका अन्य नाम क्या है, तो आप कहेंगे milk of magnesia. Most important question है ये कि अम्ल पेट की अम्लीयता दूर करने के लिए हम कौन से बेस का प्रयोग करते हैं, कौन से क्षार का प्रयोग करते हैं, तो एम जी ओ एच का ट्वाइस, जो आपके इनो में भी पाया जाता है, ठीक है ना, इनो में, ठीक है दोस्तों, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कह सकते हैं इसको, या फिर आप कह सकते हैं इसको मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इनमें से कौन एक प्राकृतिक सूचक है? इनमें से कौन एक प्राकृतिक सूचक है, तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर उपरोक्त सभी। प्राकृतिक सूचक है उपरोक्त सभी, ठीक। लिटमस पेपर या फिर आप इसे लाइकेन पेपर भी कह सकते हैं। रेड कैबेज यानी कि लाल पत्ता गोभी कह सकते हैं, टर्मेरिक यानी कि आप इसे हल्दी भी कह सकते हैं। ठीक, अब प्राकृतिक सूचक मतलब आप समझ रहे हैं, सुनिए ध्यान से दोस्तों, जैसे हल्दी का दाग है, अगर हम टर्मेरिक यानी कि हल्दी की बात कर रहे हैं तो हल्दी का दाग जैसे कपड़े पर लगा हुआ है, तो क्या कीजिए आप, उस पर अगर साबुन रगड़ें हम, हल्दी के दाग पर साबुन रगड़ें हम, तो कहीं ना कहीं वह लाल रंग छोड़ेगा। ठीक है, कहीं ना कहीं वह लाल रंग छोड़ेगा। क्लियर है, बात समझे आप? फिर से सुन लीजिए, साबुन क्या होता है? एक बेस होता है। साबुन क्या होता है? क्षार होता है। ठीक है ना, जानते हैं आप, कास्टिक पोटास होता है। तो अगर हम कहीं ना कहीं हल्दी के दाग पर हम बेस यानी कि क्षार रगड़ते हैं तो वह हमें लाल रंग देता है। ठीक, लेकिन अगर हल्दी के दाग पर हम नींबू निचोड़ें या नींबू से रगड़ें तो वह पीला रंग दिखाई देता है। ठीक है, अगर हम अम्ल डालते हैं जैसे कि नींबू डाल दीजिए तो आपको पीला रंग दिखाई देगा। इसको आप करके घर में देख सकते हैं चाहे तो। ठीक है, बात आप समझ गए होंगे। तो आप ये जान लीजिए प्राकृतिक सूचक का मतलब क्या हुआ। मतलब ये हुआ कि यह जो होते हैं प्राकृतिक सूचक जो होते हैं अम्ल और क्षार को बतलाते हैं। ठीक, मतलब क्षार अगर रगड़ेंगे तो लाल रंग छोड़ेगा, तो आप समझ जाएंगे कि भाई ये क्षार है। ठीक है, जैसे साबुन। ठीक है, अम्ल रगड़ते हैं तो यह पीला रंग छोड़ता है, तो भी आप समझ जाएंगे कि यह एक प्रकार का अम्ल है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिटमस पत्र बनता है, यहाँ पे क्वेश्चन है दोस्तों, लिटमस पत्र बनता है तो आपका आंसर होगा लाइकेन से। आपको यहाँ पर ज़्यादा इस पर चर्चा नहीं करनी है, इस पर केवल याद करना है आपको। एक चीज़ आप जान लीजिए कि लिटमस पेपर बनता है लाइकेन से। ठीक है, लिटमस पेपर होता किस रंग का है, कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछ लेता है, तो आप कहेंगे बैगनी रंग का होता है। इसको आप याद कर लीजिएगा कि लिटमस पेपर बैगनी रंग का होता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाइकेन निम्न में से किस प्रदूषण का सूचक है? तो लाइकेन किस प्रदूषण का सूचक है? याद रखिए दोस्तों, सल्फर डाइऑक्साइड। ठीक, सल्फर डाइऑक्साइड की अधिकता के कारण ही लाइकेन पनपते हैं। ये बात आप याद रखेंगे कि सल्फर डाइऑक्साइड की अधिकता के कारण लाइकेन पनपते हैं। क्लियर हो रही बात दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पुरानी किताबों का रंग पीला हो जाता है क्यों? क्योंकि वह सेलुलोज की बनी होती हैं। याद रखिए, पुरानी किताबों का रंग पीला हो जाता है क्यों भाई पीला हो जाता है? क्योंकि वह सेलुलोज की बनी होती हैं। क्लियर है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चीनी मिल से निकले अपशिष्ट पदार्थ का प्रयोग किया जाता है।
क्वेश्चन है आपका, चीनी मिल से निकले अपशिष्ट पदार्थ का प्रयोग किया जाता है, तो आपका आंसर होगा यहाँ पे पेपर पल्प फैक्ट्री में। ठीक है, मतलब जो पेपर पल्प फैक्ट्री, जो लुगदी निकलती है चीनी मिल से, जो गन्ने की जो लुगदी होती है, खोई होती है जिसे आप कहते हैं, ठीक है, वो पूर्ण पूर्ण रूप से सेलुलोज होता है। क्या होता है वो? एक प्रकार से सेलुलोज होता है, जिसको ले जाकर पेपर फैक्ट्री में गन्ने के मालिक जो होते हैं, गन्ने के खेतों के यहाँ पे जो गन्ने का जूस वूस निकालते हैं, उसके जो मालिक होते हैं जाते हैं बेच जाते हैं। बात समझे आप? तो यहाँ पे आपका आंसर होगा पेपर पल्प फैक्ट्री। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कैप्सूल कवर बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? तो आंसर होगा आपका जिलेटिन। ठीक है, कैप्सूल कवर जो होते हैं वो किसके बनते हैं? जिलेटिन। जो आप कैप्सूल खाते हैं, ठीक है, कैप्सूल के अंदर तो दवा होती है, लेकिन जो कैप्सूल का कवर होता है वो जिलेटिन का बनता है। ठीक है, पहले स्टार्च का बनता था, लेकिन स्टार्च अब बहुत महंगा पड़ रहा है, जिसकी वजह से स्टार्च का ना बनाकर जिलेटिन का बनाया जाता है। और जिलेटिन होता क्या है? तो याद रखिएगा दोस्तों कि बूचड़ खाने का वे, वेस्ट मटेरियल, जहाँ पे गाय भैंसें बैल कटती हैं, वहाँ का जो वेस्ट मटेरियल होता है वो होता है जिलेटिन। क्लियर हो रही बात? ठीक है, बात समझ गए आप। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फटाफट से। इनमें से कौन सिगरेट के धुएं का मुख्य घटक है? तो याद रखिए दोस्तों कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक, सिगरेट में क्या होता है? तो आप कहेंगे निकोटिन होता है। भाई निकोटिन चाय में भी होता है, ठीक है ना, लेकिन उतना नहीं जितना कि सिगरेट में। एक प्रकार से चाय भी नशे का सेवन ही है, मतलब आप चाय जब पीते हैं तो हल्का नशा होता है, जिससे कि हमारी तंत्रिका कोशिकाएं बाधित होती हैं और आपकी नींद भाग जाती है। मतलब तंत्रिका कोशिकाओं के माध्यम से हमारा शरीर मस्तिष्क तक यह सूचना पहुंचाना चाह रहा है कि अब आप थक गए हैं, सो जाइए। ठीक है, लेकिन जब आप चाय पीते हैं तो क्या होता है, उन तंत्रिका कोशिकाओं के बीच में निकोटिन की मात्रा आ जाती है, जिसके कारण एक कोशिका से दूसरी कोशिका में सूचना ट्रांसफ़र होने के लिए समय ज़्यादा लगता है और आपको ऐसा लगता है कि नींद तो भाग गई है। ठीक है ना, क्लियर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। निम्न में से किसे वातानुकूलित मशीन में शीतलक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो आंसर याद रखिए दोस्तों NH3 को। ठीक है, पहले शीतलक के रूप में CFC का प्रयोग किया जाता था, ठीक है, परंतु CFC, CFC जो है आपका ये ओजोन परत को बहुत तेज़ी से क्षय कर रहा था, बहुत तेज़ी से ख़राब कर रहा था, जिसके तहत एक प्रोटोकॉल हुआ पूरी दुनिया का, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के नाम से जानते हैं आप इसे। ठीक है, इस पे सभी देशों ने समझौता किया और CFC के इस्तेमाल को पूर्णतः बैन कर दिया गया। और नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, अम्ल जिसका प्रयोग उर्वरकों के निर्माण में किया जाता है, तो आंसर होगा आपका यहाँ पर HNO3। दोस्तों एक विशेष बात ध्यान रखिएगा, जो उर्वरक होते हैं उनमें कहीं ना कहीं नाइट्रोजन की मात्रा सर्वोत्तम होती है, अधिकतर होती है। और आप जानते हैं कि पौधों की सर्वोत्तम वृद्धि के लिए नाइट्रोजन का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एच एन ओ थ्री दिखाई दे रहा है, तो ये कहीं ना कहीं नाइट्रोजन इसमें पाया जा रहा है, तो आपका आंसर यहाँ पे एच एन ओ थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन विस्फोटक से संबंधित है? आंसर होगा दोस्तों पिक्रिक अम्ल, आप जानते हैं टी एन पी, ट्राई नाइट्रोफिनॉल, ठीक है। तो आप जान लीजिए दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पिक्रिक एसिड, टी एन पी आप सभी लोग जानते हैं, ट्राई नाइट्रोफिनॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अम्ल जो कि सोडा वाटर का मुख्य घटक है एच टू सी ओ थ्री, याद रखिए H two C O three carbonic acid, carbonic acid, ठीक है ना। रट लो कि जो सोडा वाटर का मुख्य घटक कौन सा अम्ल है, कार्बोनिक एसिड कहते हैं आप इसे, H two C O three. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस अम्ल का प्रयोग इंक के धब्बे धब्बे छुड़ाने में करते हैं? तो आप कहेंगे ऑक्जेलिक एसिड, टमाटर में पाया जाता है, ये बात आप जानते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे यहीं पे पूछूं कि भाई ये बताइए कि जो पथरी बनती है उसका मुख्य घटक क्या होता है, तो आप सभी लोग तुरंत कहेंगे सर उसका मुख्य घटक होता है कैल्शियम ऑक्सलेट, कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है। तो पथरी का मुख्य घटक क्या होता है? तो आप कहेंगे कैल्शियम ऑक्सलेट। मतलब कहीं ना कहीं टमाटर में ऑक्जेलिक एसिड पाया जाता है, इसी वजह से डॉक्टर हमें टमाटर खाने के लिए मना कर देता है जब पथरी होती है। ऑक्जेलिक एसिड के जो मुख्य स्रोत होते हैं वो टमाटर होता है और आपका बैगन होता है, ठीक है। कहीं ना कहीं लोग कहते हैं कि भाई टमाटर में बीज बहुत जाता है और आपका बैगन में बीज बहुत जाता है, इसीलिए डॉक्टर ने मना कर दिया क्योंकि बीज जो है पथरी बना देगा। तो आप जानते रहिए कि ऐसा नहीं है, कैल्शियम और ऑक्जेलिक एसिड की अधिकता से पथरी का निर्माण होता है, इसी वजह से कहीं ना कहीं डॉक्टर आपको टमाटर और बैगन खाने से मना कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गठिया रोग संबंधित है तो यूरिक एसिड से जोड़ों के बीच में यूरिक एसिड जमा हो जाता है, जिसकी वजह से गठिया रोग से संबंधित बीमारी होती है, काफ़ी दर्द होने लगता है, ठीक है ना दोस्तों। और कार्बोनिक एसिड की बात करें अगर तो सोडा वाटर में, ये तो आप जानते ही हैं, ज़्यादा मुझे बताना नहीं है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जल्दी से। एक क्वेश्चन और आप यहाँ पे बन जाएगा आपका कि फॉलिक एसिड किससे संबंधित है। तो फॉलिक एसिड किससे संबंधित है, फटाफट से मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रबलतम हाइड्रोजन बंध का उदाहरण है। तो दोस्तों एच एफ हाइड्रोफ्लोरिक एसिड, आप याद रखेंगे कि जो आपका हाइड्रोफ्लोरिक एसिड है वो फ्लोरीन के साथ, नाइट्रोजन के साथ और ऑक्सीजन के साथ प्रबलतम बंध बनाता है, ठीक है ना। मान लीजिए एच एफ H N H O ये तीनों ऑप्शन में दे, तब आपका एच एफ प्रबलतम बंध होगा, ठीक है। क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं फ्लोरीन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, ये विद्युत ऋणात्मक तत्व हैं, ठीक है। आप इसको इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट कह सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोडा वाटर की खोज किसने की थी? तो आपका आंसर होगा जोसेफ प्रीस्टले ने। सोडा वाटर की खोज किसने की थी? आंसर लगाएंगे आप जोसेफ प्रीस्टले ने, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्वेश्चन एक बन जाता है कि फ्रेडरिक वोहलर ने और बर्जीलियस ने किस चीज़ की खोज की थी? फ्रेडरिक वोहलर ने और बर्जीलियस ने क्या खोजा था? इस चीज़ का आंसर फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कौन सी प्रकृति से अम्लीय नहीं है? इनमें से कौन सी गैस प्रकृति से अम्लीय नहीं है? तो आप जान लीजिए दोस्तों, जो आपका सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, ये आपका अम्ल वर्षा का मुख्य घटक है, ठीक है। तो ये तो अम्लीय होगा ही। SO2 बनाता है वाष्प की उपस्थिति में H2SO4 और आपका NO2 बनाता है HNO3। तो ये दोनों आपके अम्ल वर्षा के मुख्य घटक हो गए, ठीक है। बात समझे आप। और कार्बन डाइऑक्साइड भी अम्लीय होती है, मतलब आपका आंसर यहाँ पे डी सत्य हो जाएगा। क्लियर। चलिए, एक्वा रेजिया किससे संबंधित है? तो आप कहेंगे, अच्छा लिखा है एक्वा रेजिया किससे संबंधित नहीं है, तो HCl और HNO3, ठीक। एक्वा रेजिया आप जानते हैं तीन रेशियो एक के अनुपात में होते हैं और बनाते हैं एक्वा रेजिया, ठीक। तो यहाँ पे आपका H two S O four सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे सौम्य अम्ल कहा जाता है? किसे सौम्य अम्ल भी कहा जाता है? तो आप जानते रहिए, जिसे आप खाते पीते हैं उसे आप सौम्य अम्ल कह सकते हैं। यहाँ पे है वीक एसिड ना देकर सौम्य दिया हुआ, सॉफ्ट एसिड, ठीक है। तो थोड़ा सॉफ्ट एसिड को आपको समझना पड़ेगा कि होता क्या है। यहाँ पे आप लगाएंगे बोरिक एसिड। क्या लगाएंगे दोस्तों? Boric acid. बोरिक एसिड क्या करता है? तो याद रखेंगे आप कि बोरिक एसिड जो होता है उससे आप अपनी आँख में डाल सकते हैं, आँख में डाल सकते हैं, मतलब आँख की दवा बनाने के लिए बोरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे आंसर होगा आपका बोरिक एसिड। तो ये थी दोस्तों आज की क्लास। कैसी लगी आपको आज की क्लास ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की क्लास ज़रूर पसंद आई होगी। तो ठीक है दोस्तों, तो आज की क्लास को हम यहीं रोकते हैं। जय हिंद, जय भारत।